सब्सक्राइब कीजिए Technical Sourbh चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए। Namaskaar Dosto, मैं सौरभ आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं टेक के एक नए एपिसोड में। चलिए दोस्तों, आज की tech news शुरू करते हैं गर, जबरदस्त गर्मा गर्म tech news से। और यहाँ पे जो पहली खबर निकल के आ रही है वो है नोकिया को लेके। बड़े टाइम के बाद बताया जा रहा है दोस्तों कि नोकिया जो है अपने गेमिंग स्मार्टफोन है वो लॉन्च करने वाला है। जहाँ जी हाँ दोस्तों, जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि इंडिया के अंदर वो एक अपना अफोर्डेबल रेंज का फ़ोन लॉन्च करेगा, जिसका नाम भी यहाँ पे सामने आ गया है, जिसका नाम है nokia g10। जी हाँ, नोकिया की दोस्तों नॉर्मली जो फ़ोन होते हैं मतलब अच्छे होते हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर भी उसमें ठीक ठाक होता है, लेकिन थोड़ा प्राइस वगैरह जो होता है वो थोड़ा महंगा होता है। बाकी आप ही समझ सकते हैं कि क्या रहती है पूरी कहानी। बाकी दोस्तों अभी ये बताया जा रहा है कि नोकिया जो है अपने ये गेमिंग स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है। अब देखने वाली बात रहेगी कि दोस्तों किस तरह का ये फ़ोन रहेगा। अगर अच्छी प्राइस पे आता है तो, तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर अच्छी प्राइस में नहीं आता है तो I am sorry बाबू। पक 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 पकॉक। पोको की खबर दोस्तों यहाँ पे सामने आ रही है, जहाँ पे poco X3 pro और poco F3, F3 का तो पता नहीं दोस्तों, लेकिन ये जो है अभी मलेशिया में लिस्ट हो गया है, जहाँ पे अभी तो जो दोस्तों कुछ समय पहले ये U F S S C में भी लिस्ट हुआ था नाम के साथ, और उसी के दोस्तों सेम मॉडल नंबर जो है वो इंडिया में लिस्ट हो गया है, लेकिन नाम यहाँ पे सामने नहीं आया है। जहाँ पे अभी दोस्तों मुझे डाउट ये है कि एम आई इलेवन एक्स और एक्स प्रो जो अभी हाल ही में जो है नाम यहाँ पे लिस्ट हुए थे, शायद उनके नाम के साथ आ सकता है, या फिर poco f2 के साथ होगा। मुझे दोस्तों कंफ्यूजन है, इसके बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं है। लेकिन दोस्तों दूसरी तरफ poco X3 pro है वो भी बहुत जल्दी इंडिया में हमें देखने को मिल सकता है, जहाँ पे इसकी जो है रैम एंड कलर्स की यहाँ पे निकल के आगे हैं। जहाँ पे अगर रैम की बात करें तो ये इसका जो बेस वेरिएंट होगा वो six G B RAM one twenty eight G B storage के साथ होगा, और इसका हायर वेरिएंट जो होगा वो eight G B RAM and two fifty six storage के साथ होगा। कलर की बात करें तो इसमें जो हमें मिलेगा ब्लू, ब्लैक और ब्राउन कलर, यहाँ पे तीन कलर हमें देखने को मिलेंगे। जहाँ पे पोको X3 pro जो है दोस्तों हमें पहले देखने को मिलेगा, और उसके बाद शायद पोको एफ सीरीज में कोई फ़ोन हमें देखने को मिले। और यहाँ पे जो अगली खबर निकल वो है 5g को लेके। मुंबई के अंदर बताया जा रहा है दोस्तों कि जियो जो है वो अपने 5g टावर्स जो है उनको यहाँ पे स्टार्ट कर रहा है, यानी उनको यहाँ पे लगा रहा है। तो अभी दोस्तों ये बताया जा रहा है कि अभी इनका जो है इंटरनल इस्तेमाल किया जाएगा, उनको कमर्शियली अवेलेबल नहीं कर दिया गया है। यहाँ पे एयरटेल ने अभी तो आपको पता ही है कि हैदराबाद में कुछ जगहों पे उन्हें कमर्शियली अवेलेबल भी करवा दिया है, और अभी कुछ कहानी वगैरह चली हुई है एयरटेल की ऐसी 5g को टावर को लेके। लेकिन दोस्तों अभी ये पता अभी मेनली जो अब आपको मैं बताऊं दोस्तों कि जो है पूरे वर्ल्ड में बाईस हज़ार जो है 5G tower जो है वो सिर्फ एयरटेल और जियो के ही हैं। जी हाँ दोस्तों, और जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि इंडिया में हमें जो है 2022 के मिड में 5G network देखने को मिलेगा, जहाँ पे 2021 तो गया दोस्तों, 2022 भी चला जाएगा और उसके मिड में हमें ये जो है 5G यहाँ पे प्रॉपरली अवेलेबल होगा कस्टमर्स के लिए। हमें I think उसका मज़ा प्रॉपरली मिल पाएगा। लेकिन दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि अभी अगर आप दोस्तों कहीं से भी फ़ोन परचेज करने के, अगर आप न्यू फ़ोन परचेज कर रहे हैं तो आप किन फ़ोनों को प्रेफरेंस दे रहे हैं, 5G phone को या 4G phone को? आपका आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं दोस्तों। यहाँ पे जो अगली खबर निकल के आ रही है वो है वन प्लस को लेके। फाइनली दोस्तों oneplus 9 series जो ऑफिशियली यहाँ पे उसकी लॉन्च डेट यहाँ पे सामने आ गए। ट्वेंटी थर्ड मार्च को यहाँ पे जो है इसकी डेट जो है इंडिया में एंड ग्लोबली में ये लॉन्च होगा, जहाँ पे उनको एक टीजर वगैरह भी और ऑफिशियली डेट तो आई है सामने, जहाँ पे टीजर वगैरह भी उनका सामने आया है, जहाँ पे आप देख सकते हैं उन्होंने बताया कि यहाँ पे जो है हैसलब्लैड का हमें कैमरा देखने को मिलेगा। और आपको दोस्तों मैं बताऊं कि 1000 करोड़ रुपए उन्होंने सिर्फ जो है वो कैमरा में इन्वेस्ट किया है अगले तीन साल के लिए, जो कि एक बहुत ही बड़ी बात है। जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि इसमें हमें एट के थर्टी एफ पी एस और फोर के वन ट्वेंटी एफ पी एस का सपोर्ट मिलेगा और ट्वेल्व विड्रॉल एम एच और आपको ये हमें सपोर्ट मिलेगा। और oneplus 9 series की अगर हम बात करें तो इसमें जो है बताया जा रहा है कि इनफैक्ट हमें सोनी का I M X seven eight nine customizable sensor हमें देखने को मिलेगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। जहाँ पे दोस्तों मैं बात करूँ कि oneplus 9 series जो है वो उसकी जो वन प्लस एट सीरीज है उसमें उसने बहुत ज़्यादा लीड किया है। वन प्लस एट सीरीज से बहुत ज़्यादा लीड में आया है, मतलब कि उसमें जो कैमरा की कंपैरिजन किया जाए तो बहुत ही यहाँ पे खतरनाक कैमरा यहाँ पे निकल के आएगा। बाकी दोस्तों let's see देखते हैं कि ट्वेंटी थ्री मार्च को जो है मेनली वन प्लस क्या कमाल दिखाता है। यहाँ पे जो अगली खबर निकल के आ रही है वो है क्रिकेट को लेके। आईपीएल के चाहने वालों, क्रिकेट के चाहने वालों, अगर आपको दोस्तों पता नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ कि नाइन अप्रैल से जो है ये आईपीएल स्टार्ट होगा और थर्टीज मई तक चलेगा। जहाँ पे यह दोस्तों, जहाँ पे जो इस बार जो है आईपीएल दो हज़ार इक्कीस जो है वो वीवो स्पॉन्सर करेगा, इंडिया के अंदर ये होगा। पिछले बार जो दुबई के अंदर हुआ था वो कि कुछ कारणवश कोविड की वजह से वो दुबई में करवाना पड़ा था, लेकिन दोस्तों इस साल वाला जो होगा वो इंडिया में होगा, तो बहुत ही मजा आएगा। बाकी दोस्तों आप जो है नीचे वीडियो को इतना इतना ही ज़्यादा जितना आपको मतलब फैन है क्रिकेट के आईपीएल के, उतना ही ज़्यादा आप इस वीडियो को लाइक करके जाएं प्रॉपर। और यहाँ पे जो अगली खबर निकल के आ रही है वो है पबजी को लेके। PUBG new state दोस्तों फिलहाल के लिए इसका कोई चांस नहीं है इंडिया में आने के लिए, क्योंकि पहले जो है pubg mobile india वो आएंगी, उसके बाद जो है PUBG new state शायद हमें आने को देखने को मिले, जहाँ पे ये ऑफिशियली क्राफ्टर ने कंफर्म कर दिया है कि वो पहले जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि pubg mobile india को वो इंडिया में लेके आएंगे, उसके बाद वो इसकी जो PUBG new state है उसकी रजिस्ट्रेशन यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। लेकिन दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ग्लोबली अगर मैं बात करूँ इंडिया और चाइना को छोड़ के तो पाँच मिलियन के पचास लाख से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हुए हैं PUBG new state को लेके।
मतलब दोस्तों कि इतना सारा जो है लोग इस पे प्यार दिखा रहे हैं, मतलब कि इतना ज़्यादा लोग इसको पसंद कर रहे हैं कि 50 लाख से ज़्यादा लोगों ने इसकी रजिस्ट्रेशन की है। अगर दोस्तों ये इंडिया और चाइना में शुरू हो जाते तो जो गिनती है वो शायद करोड़ों में भी जा सकती थी। लेकिन दोस्तों अभी जो इसकी गेम प्ले की बात की जा रही है कि 15-16 मार्च को इसकी जो गेम प्ले यहाँ आने वाला है, तो बिल्कुल निश्चित रहिए, जैसे इसका कोई गेम प्ले आता है तो आपको जो वीडियो के माध्यम से प्रॉपर्ली बता दूंगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो अगली खबर निकल के आ रही है वो है सैनडिस्क को लेके। यहाँ पे दोस्तों जो सैनडिस्क है उन्होंने एक्सट्रीम और सैनडिस्क एक्सट्रीम और SanDisk extreme pro portable SSD लेके आ गया है, जिसमें अप टू 2000 Mbps की स्पीड होंगी रीड एंड राइटेबल के लिए। जहाँ पे दोस्तों एक बहुत ही बड़ी बात है, यानी कि ये कमाल कर देंगे जब ये मतलब जो ये एसएसडी लेके आए हैं। जहाँ पे दोस्तों इसकी जो अगर मैं बात करूँ तो इसमें जो है एक्सट्रीम प्रो की, तो इसमें जो वन टीबी वाला वेरिएंट होगा उसकी जो कीमत है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये से स्टार्ट है। और इसमें हमें टू टी टू टी टेराबाइट और फोर टेराबाइट वाला डाटा ट्रांसफर इतना ईजी हो जाएगा कि अब चुटकियों में, यानी कि आप कुछ ही समय में डाटा को इधर से उधर ट्रांसफर कर सकते हैं। इस जो है न्यू पोर्ट जो सैनडिस्क के जो न्यू पोर्टेबल जो है एसएसडी डिस्क उन्होंने लाई है। दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि आपकी कोई पोर्टेबल डिस्क का यूज करते हैं कि नहीं करते हैं। अ, यहाँ पे जो अगली खबर निकल के आ रही है वो है एप्पल को लेके। अभी बताया जा रहा है दोस्तों कि एप्पल जो है वो मिक्स्ड रियलिटी हेडसेट को लॉन्च करने वाला है, जहाँ पे रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि 2022 में वो लॉन्च कर देगा। और दोस्तों यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि 2030 यानी कि का, मतलब काफ़ी साल बाद 2030 में एप्पल जो है वो एआर कॉन्टैक्ट लेंस ला के लेने ला के आने वाला है। I mean दोस्तों ये बहुत ही कमाल के होने वाले हैं। और जहाँ पे अगर मैं बात करूँ जो अभी ए आर कॉन्टैक्ट लेंस की, तो ये बहुत ही खतरनाक होने वाले हैं। लेकिन दोस्तों इसकी प्राइस भी उतनी खतरनाक होंगी। बाकी दोस्तों आप मुझे गैस करके ये बताएं कि इसकी जो प्राइस है वो कितनी होने वाली है, कमेंट में मुझे जरूर बताएं। यहाँ पे जो अगली खबर निकल के आ रही है मोटोरोला को लेके। यहाँ पे दोस्तों मोटोरोला जी टेन जो है इसकी कुछ यहाँ पे स्पेसिफिकेशन की स्पेसिफिकेशन यहाँ पे ऑफिशियली मोटोरोला की तरफ से बाहर आ गई है, जहाँ पे बताया जा रहा है कि हमें सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी, 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, साथ में हमें यहाँ पे जो मिलेगा ThinkShield advance security system मिलेगा जो कि एंड्रॉयड 10 के साथ आएगा। जहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही कमाल का फ़ोन होने वाला है। बाकी तो कोई, कोई बात नहीं दोस्तों, आपको जो है ये फ़ोन मेनली आज लॉन्च हो जाएगा, तो आज ही आपको दोस्तों इसकी प्रॉपर वीडियो मिल जाएंगी। दोस्तों इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आप, आप जो है प्रॉपरली सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए ताकि कोई और इसकी नोटिफिकेशन वगैरह आएंगी तो आपको सबसे पहले जब मैं इसकी वीडियो बनाऊंगा तो आपको सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशन मिल जाएंगी किस तरह का ये फोन रहेगा। यहाँ पे जो अगली खबर निकल के आ रही है वो है सैमसंग को लेके। सैमसंग गैलेक्सी A52, यहाँ पे दोस्तों इसकी कुछ लाइव फोटोज वगैरह बाहर निकल के आ गए, जहाँ पे आप फोटो इसकी लाइव फोटो और बॉक्स की फोटो लाइव वगैरह देख सकते हैं। जहाँ पे ए सेवेंटी टू के की यहाँ पे कुछ लीक्स वगैरह बाहर निकल के आ रहे हैं। और अगर मैं ए फिफ्टी टू की बात करूँ तो इसमें हमें सेवन फिफ्टी जी वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा।
यहाँ पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ सैमसंग गैलेक्सी A52 और सैमसंग गैलेक्सी A72, ये दोस्तों ए सीरीज़ के फ़ोन है, थोड़े ये प्राइस में के मामले में थोड़े प्रीमियम होते हैं, लेकिन दोस्तों इस बार बताया जा रहा है कि सैमसंग कुछ फीचर जो है वो प्रीमियम वाले इन्हीं फ़ोन के साथ पैक करने वाला है। बाकी दोस्तों देखते हैं कि लेट्स सी क्या रहती है इन सैमसंग गैलेक्सी A52 और सैमसंग गैलेक्सी A72 की पूरी कहानी। यहाँ पे जो आखिरी अपडेट निकल के आ रहा है वो है गूगल पिक्सल 5a को लेके, जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि गूगल पिक्सल 5a रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग कि जून के अंदर लॉन्च हो सकता है और गूगल जो है बर्ड्स पिक्सल पिक्सल बर्ड्स जो होते हैं वो अप्रैल के अंदर हमें लॉन्च हो सकते हैं मेनली। फिलहाल फिलहाल दोस्तों पिक्सल 5a जो है वो हमें मतलब सबसे पहले मिलेगा, उसके बाद हमें जो है 6a जो आई थिंक अक्टूबर और नवंबर के अराउंड आने वाला है। बाकी let's see pixel 4 है तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे फ़ोन था। बाकी let's see 5a जो है अपने साथ क्या क्या चीज़ें लेके आता है वो तो हमें आगे चल के ही पता चलेगा। यहाँ पे जो आज का फैक्ट है कि आपको पता है दोस्तों कि एथॉन जोकर मेनली जो ये बंदा है इसने इन्वेंशन किया है जो हमें पॉपअप एप्स एड्स जो है वो देखने को मिलती है। जी हाँ दोस्तों, इनकी बदौलत से हमें जो पॉपअप ऐड देखने को मिलती है। लिटरली दोस्तों इन्होंने जो है पूरे वर्ल्ड से माफ़ी मांगी थी कि I am sorry जो आपको आज मेरी वजह से पॉपअप ऐड देखने को मिलती है। जी हाँ दोस्तों, तो जो पॉपअप एड्स हमें देखने को मिलती है वो इस बंदे की बदौलत है जिसकी वजह से हमें आज परेशानी का सामना करना पड़ता है। दोस्तों बस आज की tech news यहाँ पर ही ख़त्म करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो बहुत बहुत पसंद आई होंगी। अगर आपका कोई वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक और सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें, और अगर कोई आपको सुझाव देना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।